Hello my dear students, welcome to our channel Quality Education Moga. बच्चे आज हम सोशल साइंस की बुक में से हिस्ट्री का लेसन दी हड़प्पा सिविलाइजेशन पढ़ेंगे।
देखो बेटा, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, name some important cities of the Harappa civilization. Important cities को यहाँ होगी महत्वपूर्ण नगर किसके, हड़प्पा सिविलाइजेशन के, ठीक है। तो हड़प्पा सिविलाइजेशन होती है हमारी सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता के कुछ महत्वपूर्ण नगरों के नाम बताओ। Some important cities of Harappa civilization were, Harappa सभ्यता के बच्चे कुछ इंपॉर्टेंट नगर थे, इंपॉर्टेंट सिटीज थी, तो उनके नाम है हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, कालीबंगन और बनवाली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बच्चे, what do you know about the social life of the Indus valley people. Indus होती है बच्चे सिंधु घाटी के लोग, ठीक है। इंडस वैली पीपल सिंधु घाटी के लोगों को कहते हैं। तो इनकी लाइफ के बारे में बताना है कि इनका सोशल लाइफ, जो इनके सामाजिक जीवन था, वो किस तरह का था। The social life of the Indus valley people, जो सिंधु घाटी के लोग थे उनकी जो सोशल लाइफ था, सामाजिक जीवन था, वॉज हाईली डेवलप्ड, ठीक है, बहुत विकसित था। The people eight, people जो लोग थे खाते थे वीट, गेहूं होगी, ठीक है, बार्ली क्या थी, जौ, राइस चावल, पल्सेस हो गई दालें, फ्रूट्स हो गए फल, वेजिटेबल सब्जियां एंड ड्रैंक मिल्क मतलब दूध भी पीते थे वो। They also ate meat and fish, way meat भी खाते थे और फिश भी खाते थे। बोथ मतलब दोनों, मैन एंड वुमेन दोनों। Cotton and woollen clothes were worn, मतलब वो वुलन के क्लोथ भी पहनते थे, ठीक है, और कॉटन के भी। The women wore a long skirt, जो औरतें थी वो लॉन्ग स्कर्ट पहनती थी एंड ब्लाउज भी पहनती थी। The skirt being held at the waist by a girdle, ठीक है, तो वेस्ट मतलब कमर पर गिर्डल पहनती थी, कमरबंद। The man wrapped long pieces of clothes around themselves, जो मैन था वो क्या पहनता था, लंबे लंबे कपड़े। Both man and women, man और वुमेन दोनों ही वर फॉन्ड ऑफ फैशन के बहुत शौक था उन्हें, ठीक है, एंड वेयरिंग ऑर्नामेंट्स, तो वह क्या पहनते थे, आभूषण। Rich people wore gold, silver and precious stones, जो रिच पीपल थे, अमीर लोग थे, वो सोना पहनते थे, ठीक है, सिल्वर पहनते थे एंड प्रीशियस स्टोन्स मतलब कीमती पत्थरों को पहनते थे। वेयर एज, वेयर एज जहाँ तक the poor people, जो गरीब लोग थे बच्चे, वॉर पहनते थे ज्वेलरी, ठीक है, made of बोन्स हड्डियों की बनी हुई, terracotta and semi precious beads, ठीक है, कीमती पत्थरों की बनी ज्वेलरी पहनते थे। People were fond of games, मतलब उन्हें गेम खेलने का बहुत शौक था। डांसिंग एंड सिंगिंग भी करते थे वो। Playing of dice and chess, ठीक है, डाइस भी खेलते थे वो, चेस भी खेलते थे, हंटिंग मतलब शिकार भी करते थे। Were the main sources of amusement, ठीक है, ये क्या थे उनके मनोरंजन के साधन। डांस कर लिया, सिंगिंग कर ली, शिकार कर लिया, चेस खेली। फॉर the children, जो चिल्ड्रन थे, they were toys made of clay, वो क्ले के क्या बनाते थे, टॉयज, टॉयज मतलब खिलौने बनाते थे। ओके, देखो बेटा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइट इन नोट लिखना है on the town planning. Town planning मतलब नगर योजना, ठीक है, of the Indus civilization. Sindhu घाटी की सभ्यता की जो नगर योजना थी उसके बारे में बताना है हमें। The town planning of the Indus civilization, Sindhu घाटी की जो नगर योजना थी, वर रिमार्केबल, बच्चे वो रिमार्केबल थी मतलब असाधारण थी। The cities were usually divided into two parts, जो नगर था उसे दो भागों में मतलब टू पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ था, बांटा हुआ था। दी अपर पार्ट, जो ऊपर वाला पार्ट था, built on raised platform was the citadel, ठीक है, सीटाडेल होते हैं बच्चे दुर्ग, ठीक है, वहाँ पे क्या रहते थे कि बड़े बड़े दुर्ग बने हुए थे, भवन बने हुए थे। In included the public building थी इनमें, the granaries होते हैं भंडार, द मोर इम्पॉर्टेंट वर्कशॉप्स थे, ठीक है, एंड रिलीजियस बिल्डिंग धार्मिक स्थान भी थे, ठीक है, किसमें थे, अपर पार्ट में, ऊपर वाले भाग में, मतलब यहाँ पे ज़्यादातर अमीर लोग रहते थे, ठीक है, बड़े बड़े धार्मिक स्थान थे यहाँ थे, सार्वजनिक भवन थे, यहाँ पे कौन लोग रहते थे, शासक वर्ग के लोग, अमीर लोग रहते थे। दी लोअर पार्ट जो था, नीचे वाला part, was inhabited by common people. Inhabited होते हैं बच्चे यहाँ बसे हुए, ठीक है, कौन बसे हुए थे, कॉमन पीपल, साधारण लोग। If the city was attacked और threatened by floods, the inhabitants of the lower city found refuge in the citadel. Okay, तो इसमें क्या बताया गया हमें कि अगर नगर में किसी तरह का अटैक होता था, ठीक है, फ्लड्स वगैरह का, तो जो लोग थे, लोअर सिटी जो थी वो रिफ्यूज होती है, शरण लेती थी इन the Citadel का, मतलब किसी भी दुर्ग का, किसी गढ़ का या गढ़ी का, ठीक है, सीटाडेल होता है दुर्ग, गढ़ या गढ़ी। The cities had wide and straight, जो सिटी थी वो वाइड एंड स्ट्रेट थी, ठीक है, सीधी स्ट्रेट होती है सीधी। रोड्स एंड स्ट्रीट्स, जो रोड थे, गलियां थी, स्ट्रीट्स होती है गलियां, डैट इंटरसेक्टेड, इंटरसेक्टेड होती है मतलब काटती हैं, एट राइट एंगल्स में काटती, समकोण पे काटती थी एक दूसरे को। दी Drainage system was, drainage system होता है बच्चे जल निकास या गंदा पानी निकालने का सिस्टम, वाज क्वाइट गुड अच्छा था। That help us in the cleanliness of cities, मतलब ये हेल्प करता था कि सिटी को कैसे साफ किया जा सके। आगे देखो बच्चे, what were the causes of the decline होता है पतन होना, ठीक है, खत्म होना किसी चीज़ का, ऑफ the Harappa civilisation. तो उन्होंने किया कि हड़प्पा सभ्यता के पतन के क्या कारण थे, ठीक है, वो कैसे खत्म हुई। The Harappa civilization lasted for about a thousand years, मतलब जो खत्म हो गई थी वो थाउजेंड ईयर्स पहले। By 1500 BC when the Aryan began, जब आर्यन लोग जो थे उन्होंने शुरू किया टू अराइव पहुंचना इन इंडिया भारत में। द हड़प्पा सिविलाइजेशन जो थी, हड़प्पा सभ्यता, हैड बच्चे हैड क्लैप्स्ड, ठीक है, क्लैप्स्ड होता है खत्म हो गई, ढह गई। नथिंग can be said, कोई कुछ नहीं कह सकता। In certain how this civilization declined, कि यह सभ्यता किस तरह खत्म हुई। वेरियस स्कॉलर्स होते हैं विद्वान, have mention, मतलब अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग तरह से इसे मेंशन किया है, बताया है। डिफरेंट रीजन कारण फॉर the decline, इसके पतन के, किसके पतन के, ऑफ the Harappa civilisation. मतलब ये 1500 ईस्वी पूर्व तक जो थी वो ख़त्म हो चुकी थी। इसके बारे में किसी को पूर्ण ज्ञान नहीं है कि किस तरह ख़त्म हुई। अलग अलग विद्वान जो हैं वो अलग अलग रीज़न बताते हैं कि ये कैसे ख़त्म हुई। तो पढ़ते हैं हम वह रीज़न। दी आर्यंस जो थे बच्चे, आर्यन लोग जो थे, waged a war against the people of the Harappa civilization. उन्होंने युद्ध करना प्रारंभ कर दिया किसके साथ, हड़प्पा सभ्यता के लोगों के साथ। एंड डिफीटेड मतलब उन्हें हरा दिया, डिफीटेड देम हरा दिया। कॉन्सिक्वेंटली इसका रिजल्ट क्या हुआ, दी हड़प्पा सिविलाइजेशन थी जो वाज रियंड, मतलब तहस नहस हो गई। रियंड होता है तहस नहस होना। But this view is not supported these days, पर जो ये व्यू है, ये विचार है, इसको आज के युग में कोई महत्व नहीं दिया जाता। सेकंड देखो बच्चे, regular floods in the river की, रेगुलर मतलब रोज क्या हुए, फ्लड्स होती है, बाढ़ आना, ठीक है, नदियों में बाढ़ आई। Indus and its tributaries destroy this civilization. तो इसमें क्या थी कि लगे, लगातार बाढ़ आने के कारण जो ये सभ्यता थी इसका नाश हो गया, ऐसा भी माना जाता है। About nineteen hundred B C the river Saraswati got dry, ऐसा भी माना जाता है कि 1900 ईस्वी में जो सरस्वती नदी थी वो ड्राई हो गई, मतलब सूख गई। द हड़प्पा पीपल जो थे, जो हड़प्पा सभ्यता के लोग थे, मूव्ड वो चलने लगे टुवर्ड्स किसकी तरफ, ईस्ट की तरफ, इन the Ganga plane, मतलब गंगा के मैदान की तरफ चलने लगे।
आगे देखो बेटा, अर्थक्वेक्स, अर्थक्वेक्स होते हैं बच्चे भूचाल, और एन एपिडेमिक होती है महामारी, ठीक है। डिस्ट्रॉय this civilisation, कुछ लोग ऐसे भी मानते हैं कि भूचाल आई या महामारी आई जिसके कारण सभ्यता का नाश हो गया। The climate began to change, कुछ ऐसा मानते हैं कि क्लाइमेट होता है मौसम, बिगेन शुरू हुआ, चेंज मतलब बदलना, ठीक है। जब मौसम बदलना शुरू हुआ and the region became more and more dry, जो क्षेत्र थे वो ड्राई सूखने लगे, लाइक ए डेजर्ट मरुस्थल की तरह। It result, इसका रिजल्ट क्या निकला, unproductivity of the land. Unproductivity बच्चे, अनप्रोडक्टिविटी होती है अनुत्पादकता, ठीक है। जो भूमि की लैंड की उपजाऊ शक्ति थी वो इससे क्या हो गई, कम हो गई। नेक्स्ट देखो, what were the economic activities of the Indus Valley Civilization people. जो सिंधु घाटी के लोग थे उनकी इकोनॉमिक कंडीशन मतलब आर्थिक जीवन जो एक्टिविटी थी वो किस तरह की थी। तो देखो बच्चे, the Indus people, Indus people मतलब सिंधु घाटी के लोग, led a prosperous economic life, ठीक है। प्रॉस्पर्स होती है मतलब उनकी जो इकोनॉमिक लाइफ थी बहुत बढ़िया थी, समृद्ध थी। Agriculture was the main, agriculture मतलब कृषि, वॉज the main occupation था लोगों का, व्यवसाय था of the people. Plenty of wheat, plenty of wheat मतलब भरपूर मात्रा में गेहूँ थी, बार्ले थे, जौ, ठीक है। एंड कॉटन वाज ग्रोन, और कॉटन को ग्रो किया जाता था। एनिमल्स कौन से थे, लाइक शीप हो गई, बुल्स हो गए, काउज हो गई, पिग्स हो गए, ठीक है, कैमल्स हो गए। एंड एलिफेंट वर रियर्ड, मतलब उन्हें क्या किया जाता था, पाला जाता था। People living in cities were traders, people जो थे शहरों में रहते थे, ठीक है। ट्रेडर्स क्या होते हैं बच्चे, ट्रेडर्स होते हैं बच्चे व्यापार, ठीक है, व्यापार। जो लोग जहाँ पे रहते थे नगरों में वे क्या बन गए, व्यापारिक नगर। They had good trade contact with foreign, foreign land like Mesopotamia, मतलब जो ये नगर थे ये इतने फेमस हो गए कि इनका जो व्यापार था बड़े-बड़े, अ, विदेशी, अ, देशों के साथ था, मेसोपोटामिया के साथ भी इनका व्यापार होता था। Pottery and brick making were important industries, इसमें पोट्री मेकिंग और ब्रिक की बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री थी, मतलब मिट्टी के बर्तन बनाने की। मेटल वर्क जो धातु का काम था मेड किया जाता था टूल्स एंड इम्प्लीमेंट से, ठीक है। वुमेन वर इंगेज्ड, इंगेज्ड मतलब व्यस्त रहती थी, बिजी रहती थी इन स्पिनिंग कताई में, एंड वेविंग होता है बच्चे बुनाई में, मतलब जो औरतें थी वो कताई बुनाई में व्यस्त रहती थी।
आगे देखो बेटा, write about any two centres बताने हैं of Harappa civilization in Punjab. Harappa सभ्यता के दो सेंटर कौन से थे? फर्स्ट तो है संघौल। बच्चे Sanghol is situated in Ludhiana district में ये है, लुधियाना जिले में है। This town was excavated, मतलब एक्सकेवेटेड होता है इसकी खुदाई की गई, कब की गई? इन 1968 एडी। किसके द्वारा की गई थी? By S S Talwar and R S Bisht के द्वारा, ठीक है। संघौल जो शहर है वो लुधियाना में है। इसकी खोज 1968 में की गई थी एस एस तलवार के द्वारा और आर एस बीस्ट के द्वारा। देखो बच्चे, number of statues and utensils of Indus Valley have been found here. मतलब यहाँ पे क्या है, स्टैचूज मिले हैं, यूटेंसिल्स होते हैं बच्चे, बर्तन भी मिले हैं, ठीक है। ये सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में जो हमें बताते हैं। This centre had a big, ये सेंटर बहुत बड़ा ट्रेंच है, which always remain full with water, जो हमेशा भरा रहता है वाटर से, पानी से। दूसरा देखो बच्चे, Sunet. This site is also situated in Ludhiana district, ये भी लुधियाना में है। It was excavated in 1983 और 84 एडी, ठीक है। इसकी खोज कब हुई? उन्नीस सौ तिरासी और चौरासी में। The remains found here give us good information, ये हमें बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन जानकारी देता है किसके बारे में? About the last period of Harappa civilization, Harappa सभ्यता के अंतिम समय के बारे में सुनेत जो प्रदेश है, ये हमें बहुत अच्छी जानकारी, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देता है। नेक्स्ट देखो बच्चे, filling in the blanks. Harappa civilization was about dash time bigger than the Egyptian civilizations. जो हड़प्पा सभ्यता थी वो मिस्र की सभ्यता से लगभग डैश गुना बड़ी थी। कितने गुना बड़ी थी बच्चे? ट्वेंटी, ठीक है, जो ट्वेंटी गुना बड़ी थी। In Punjab dash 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 and dash yielded remains of this civilizations, ठीक है। पंजाब में डैश था, डैश में सभ्यता के अवशेष जो प्राप्त हुए तो कौन कौन से थे? संघौल से मिले हैं इसके अवशेष, ठीक है, इसकी जानकारी। रोहिड़ा से इसकी जानकारी मिली है। फर्स्ट किससे मिली थी? संघौल से, तो यहाँ पे संघौल आएगा। सेकंड रोहिड़ा, थर्ड क्या है बच्चे? सूरत एंड कोटल निहंग खां, ठीक है। जो कोटला निहंग खां है इससे भी हमें सिविलाइजेशन, इस सभ्यता के बारे में बहुत सी जानकारी मिली है। नेक्स्ट देखो बच्चे, houses were made of dash and dash. जो हाउसेस थे, जो घर थे, वो किससे बने होते थे? तो बच्चे जो हाउस और घर थे वो बेकर ब्रिक and wood. Baked brick होती है बच्चे पक्की ईंटें, ठीक है, पक्की ईंटों से बने होते थे और वुड मतलब लकड़ी से बने होते थे। नेक्स्ट देखो, a large dash hall has been discovered in Mohenjodaro. कौन सा हॉल है, कौन सा विशाल भवन है जो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ? तो कौन सा है वो? पिलर, मतलब पिलर होते हैं स्तंभों वाला। नेक्स्ट फिफ्थ देखो बच्चे, man and women were fond of jewellery and dash. तो जो मैन थे, वुमेन थे, मर्द और स्त्रियां थी, दोनों डैश के शौकीन थे। तो किसके शौकीन थे वो? एक तो अब अदर फैशन मतलब दूसरे फैशन के शौकीन थे, जैसे आभूषण पहनना, ठीक है, गहने पहनना, फैशन करना, इस तरह का उन्हें बहुत शौक था। द पीपल वॉरशिप्ड डैश, जो लोग थे वो किसको मानते थे, मतलब किसकी पूजा करते थे? तो मदर गॉडेस मतलब अपनी मातृ देवी की। The peepal tree was considered, जो पीपल का ट्री था वो किसको कंसीडर्ड करता था, उस वृक्ष को क्या समझा जाता था? तो उसको समझते थे सैक्रेड। सैक्रेड क्या होते हैं बच्चे? धार्मिक, पावन और पूज्य। तो पीपल के वृक्ष को वो पावन और पूज्य समझते थे। आगे देखो बेटा, मैच द कॉलम है। पहले देखो पशुपति, पशुपति क्या है? गॉड मतलब देवता। सेकंड मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो क्या है? ग्रेट बाथ मतलब विशाल स्नान गृह। लोथल में क्या है बच्चे? पोर्ट सिटी, पोर्ट सिटी होती है बंदरगाह। पिक्टोग्राफ क्या होती है? चित्रलिपि। तो इसमें क्या थी? राइटिंग मतलब लेखन कला। नेक्स्ट हमारे ट्रू फॉल्स आ गए। देखो first, Ropar is located in Pakistan की रोपड़ पाकिस्तान में स्थित है, फॉल्स, गलत है। Mother goddess was not worshipped by the Harappa people, जो हड़प्पा सभ्यता के लोग थे क्या वो अपनी मातृ देवी की पूजा नहीं करते थे? फॉल्स, इन्होंने गलत लिखा है क्योंकि वो करते थे, हमने भी पढ़ा है ना कि वो अपनी मातृ देवी की पूजा करते थे, तो इसमें क्या आएगा? False. Punjab has no remains of the Indus civilization, उन्होंने पूछा है कि क्या पंजाब में सिंधु सभ्यता के कोई अवशेष नहीं मिले हैं, तो इसका क्या आएगा? फॉल्स, गलत। इन गलत आएगा क्योंकि हमें जो है पंजाब में हमारे सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष मिले हैं। लास्ट देखो, द इंडस पीपल, जो सिंधु घाटी के लोग थे, डिड नॉट नो, नहीं जानते थे दी आर्ट ऑफ राइटिंग मतलब लिखने की कला नहीं जानते थे, तो फॉल्स आएगा, गलत, क्योंकि वो लिखने की कला जानते थे।